Hi friends, welcome back to my channel. मैं हूं हरेश और मेरे चैनल का नाम है anmol hindi. दोस्तों, क्या आपको पता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WHO के सर्वेक्षण के अनुसार चेहरे की 10% से कम त्वचा स्वस्थ अवस्था में होती है, 20% बीमार और 70% मध्य अवस्था में होती है। इसका मतलब अधिकांश लोगों की त्वचा मध्य अवस्था में होती है। इसीलिए त्वचा की देखभाल करना बहुत जरूरी होता है, जो ज्यादातर लोग नहीं करते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो एक प्रॉपर skin care routine के ऊपर होने वाला है, जिसे फॉलो करके आप अपनी स्किन को हमेशा हेल्दी, ग्लोइंग एंड यूथफुल बनाए रख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं जो skin care routine बताने वाला हूँ, उसे अगर आप डेली फॉलो करते हैं तो आपकी त्वचा सिर्फ 30 दिनों के अंदर ही पहले से ज्यादा आकर्षक बन जाएगी, जिसे आप खुद महसूस करेंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाला है, जिसे पूरा एंड तक देखना। और वीडियो के एंड में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स शेयर की है, जिसे भूल कर भी मिस मत करना। और हो सके तो anmol hindi चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि त्वचा की देखभाल यानी कि skin care routine को कब से फॉलो करना चाहिए। तो दोस्तों, 18 साल की उम्र से ही आपको अपने skin care routine को फॉलो करना शुरू कर देना चाहिए। लेकिन बहुत से लोगों को लगता है कि इस समय उनकी त्वचा अच्छी होती है, जिससे वो अपने skin care पर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप चेहरे पर acne, pimples, dark spot, ageing spot बनने लग जाते हैं। और यही वो समय होता है जो प्रॉपर skin care ना करने के कारण हमारी त्वचा को खराब करती जाती है, जिसका परिणाम हमें लंबे समय तक भुगतना पड़ता है। इसीलिए 18 साल की उम्र से ही आपको एक प्रॉपर skin care routine को फॉलो करना चाहिए और 25 साल की उम्र में एंटी एजिंग पर ज्यादा ध्यान देने लग जाना चाहिए, ताकि आपकी त्वचा समय से पहले बूढ़ी ना दिखे। दोस्तों, वैसे skin care के लिए बहुत सारे प्रोडक्ट मार्केट में आते हैं, जिसे अगर आप फॉलो करने लगेंगे तो सुबह से रात हो जाएगी, लेकिन ये प्रोडक्ट खत्म ही नहीं होंगे। इसीलिए मैं आपको यहाँ पर कुछ इजी स्टेप बता रहा हूँ, जिसे आप रोजाना फॉलो करें, आपकी स्किन आकर्षक व चमकदार बन जाएगी। तो दोस्तों, skin care का जो पहला स्टेप होता है वो होता है फेस क्लींजिंग का, यानी कि चेहरे की सफाई का। दोस्तों, ध्यान रखें, अपने चेहरे की सफाई के लिए कभी भी साबुन का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि साबुन में बहुत सारे केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है जो हमारे चेहरे को नुकसान पहुंचाती है। चेहरे पर साबुन का इस्तेमाल करने से ये त्वचा की सफाई तो करती है, लेकिन इसमें मौजूद कास्टिक एसिड ये हमारे चेहरे पर बनने वाली नेचुरल ऑयल को हटा देती है, जिससे हमारी त्वचा ड्राई होने लगती है, स्किन में रिंकल की प्रॉब्लम होने लगती है तथा स्किन पोर्स ब्लॉक होने लगते हैं, जिससे ब्लैक हेड एंड ब्रेकआउट की समस्या उत्पन्न होती है। और सबसे ज्यादा साबुन का इस्तेमाल oily skin वाले करते हैं, क्योंकि साबुन हमारे स्किन पर से ऑयल को इंस्टेंटली रिमूव करता है, लेकिन ये एकदम गलत है, क्योंकि साबुन जितना हमारे चेहरे पर से ऑयल को निकालता है उससे कहीं गुना ज्यादा ये हमारे चेहरे पर ऑयल को फिर से बना देता है। इसीलिए साबुन को कभी भी अपने चेहरे को वॉश करने के लिए यूज ना करें। इसकी जगह आप फेशियल क्लींजर का इस्तेमाल करें। आप दो फेशियल क्लींजर का इस्तेमाल करें, एक नाइट में सोने से पहले और एक सुबह उठने के बाद। आपका मॉर्निंग का क्लींजर जेंटल क्लीनिंग के लिए यानी कि त्वचा की कोमल सफाई के लिए, और नाइट वाला क्लींजर डीप क्लीनिंग के लिए यानी कि त्वचा की गहरी सफाई के लिए होना चाहिए। आप मॉर्निंग में सेटाफिल के जेंटल स्किन क्लींजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो डॉक्टरों की काफी भरोसेमंद ब्रांड है और ये आपके स्किन के लिए भी एकदम सेफ रहती है। और नाइट के लिए आप न्यूट्रोजेना की डीप क्लीन फेशियल क्लींजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो नॉर्मल टू oily skin के लिए आती है। और अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तो आप डी एक्ने फेस वॉश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो एक्ने प्रोन स्किन में बहुत अच्छा वर्क करता है। इसकी बाइंग लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। दोस्तों, एक बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप अपने चेहरे को धोएं तो ज्यादा जोर ना लगाएं, अपने चेहरे को जोर जोर से ना रगड़ें। दोस्तों, बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि चेहरे को जोर से रगड़कर धोने से चेहरा अच्छे से साफ होता है। अगर चेहरे को जोर से रगड़कर ना धोएं तो चेहरा अच्छे से साफ ही नहीं होगा। बहुत से लोग डरते हैं कि उनका चेहरा अच्छे से साफ नहीं होगा, इसीलिए वे अपने चेहरे को हमेशा जोर जोर से रगड़कर धोते हैं। लेकिन इस तरह अपने चेहरे को धोने से त्वचा के रोम छिद्र आसानी से बंद हो जाते हैं और चेहरे पर झुर्रियां पड़ने लगती है। इसीलिए कभी भी चेहरा धोते समय चेहरे को जोर जोर से रगड़ने की जरूरत नहीं है। बस हल्के हाथों से अपने चेहरे को साफ कर लें और एक साफ टॉवेल से अपने चेहरे को थपथपाकर पोंछ लें। दोस्तों, हमेशा ध्यान रखें, आप अपने चेहरे को रगड़कर पोंछने के बजाय थपथपाकर ही पोंछें, जिससे पानी की जो नमी होती है वो हमारी त्वचा में बनी रहती है, वह त्वचा हाइड्रेटेड बनती है। और ध्यान रखें, हमेशा दो टॉवल का इस्तेमाल करें, एक बाथिंग के लिए और एक फेस के लिए अलग। क्लींजिंग के बाद जो सेकंड स्टेप होता है वो है मॉइस्चराइजर का। दोस्तों, मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल स्किन को हाइड्रेट एंड हेल्दी बनाए रखने के लिए किया जाता है। सीधा कहें तो ये त्वचा में नमी को बनाता है और पानी की कमी को दूर करने का काम करता है, जिससे हमारी त्वचा कोमल, मुलायम, जवां और हेल्दी बनी रहती है। और मॉइस्चराइजर के इस्तेमाल से ड्राई एंड oily skin की प्रॉब्लम से भी छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों को शायद पता नहीं होगा कि मॉइस्चराइजर क्या होता है। तो दोस्तों, कोई भी क्रीम, लोशन, जेल या ऑयल जो त्वचा को नमी प्रदान करता हो, त्वचा में पानी को बनाए रखता हो, उसे ही मॉइस्चराइजर कहते हैं। वो आपका डे क्रीम या नाइट क्रीम भी हो सकता है। दोस्तों, मॉइस्चराइजर क्रीम को हमेशा नहाने के बाद ही यूज करना चाहिए, क्योंकि बाथिंग के बाद हमारी स्किन ज़्यादा ड्राई होती है, जिसे हाइड्रेट रखने के लिए बाथिंग के बाद हमेशा मॉइस्चराइजर क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, आपको मॉर्निंग एंड नाइट दो टाइम मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, आप मॉर्निंग में अपने स्किन टाइप के हिसाब से कोई भी मॉइस्चराइजर यूज कर सकते हैं और नाइट में अगर आप कोई स्किन वाइटनिंग नाइट क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो आपको अलग से नाइट में मॉइस्चराइजर क्रीम लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई है तो आप अपने नाइट क्रीम के साथ मॉइस्चराइजर मिक्स करके लगा सकते हैं, अदरवाइज आप अपनी नाइट क्रीम को कंटिन्यू रख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहें तो मॉइस्चराइजिंग क्रीम को यूज करने से पहले टोनर, सीरम या एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हमारे स्किन में एकदम डीपली जाकर काम करता है। फिर इसके बाद मॉइस्चराइजर क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपकी स्किन ज़्यादा ऑयली है तो आपको एक ऐसे मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करना चाहिए जो आपकी त्वचा में पानी और ऑयल के लेवल को मेंटेन रखे। आपको हमेशा oil free water based moisturiser का इस्तेमाल करना चाहिए जो चिपचिपा ना हो, जिसमें niacinamide, glycerin, salicylic acid and hyaluronic acid जैसे इंग्रेडिएंट्स हो। आप चाहे तो Plum green tea oil free moisturiser का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपकी ऑयली एक्ने प्रोन स्किन है तो आप अर्बन बोटानिक्स की neem and basil mattifying oil free moisturiser का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो ऑयली एक्ने प्रोन स्किन वालों में बहुत अच्छा वर्क करता है। इसके अलावा आपकी स्किन ड्राई है तो आपको सेटाफिल मॉइस्चराइजिंग लोशन का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपकी एज 25 प्लस है तो आपको डेली ओले 7 in 1 की एंटी एजिंग क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसके रिजल्ट काफी अच्छे मिलते हैं। दोस्तों, इन सभी की बाइंग लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जहां से आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। मॉइस्चराइजर के बाद थर्ड स्टेप है सनस्क्रीन का। दोस्तों, आप लोगों में से ज्यादातर लोगों को पता ही होगा कि सनस्क्रीन यह हमारे स्किन को सन के हार्मफुल यूवी रेज से प्रोटेक्शन प्रदान करता है। यह सनबर्न के कारण होने वाले पिगमेंटेशन की समस्या को रोकता है। सनस्क्रीन के इस्तेमाल से स्किन कैंसर का खतरा कम होता है। इसके अलावा अगर आप सनस्क्रीन का इस्तेमाल डेली करते हैं तो आपकी स्किन हमेशा हेल्दी, ग्लोइंग एंड यूथफुल बनी रहती है। दोस्तों, सनस्क्रीन का उपयोग सन प्रोटेक्शन के रूप में किया जाता है, जिसे हमेशा मॉर्निंग में मॉइस्चराइजर के बाद यूज करना चाहिए। दोस्तों, आप कोई भी SPF 30+ वाला सनस्क्रीन यूज कर सकते हैं। अब मार्केट में SPF 50+ वाले सनस्क्रीन भी बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। आप चाहे तो उसे खरीद सकते हैं, जो हमारी स्किन को ज्यादा मजबूती से सन प्रोटेक्शन प्रदान करता है। आप चाहे तो त्वक्ष फेस गार्ड का सिलिकॉन सनस्क्रीन जेल यूज कर सकते हैं, जो कि अबोट कंपनी का आता है। इसका एक SPF 30 वाला सनस्क्रीन आता है और दूसरा SPF 50 वाला सनस्क्रीन आता है। आप अपने जरूरत के हिसाब से दोनों में से कोई भी परचेस कर सकते हैं। चौथा स्टेप है स्क्रबिंग का।
दोस्तों, आपको वीक में एक बार अपने फेस को स्क्रब करना चाहिए, क्योंकि स्क्रब में जो कण होते हैं वो त्वचा को गहराई से साफ कर सकते हैं, जिद्दी कैरोटीन को हटा सकते हैं। स्क्रब करने से स्किन पोर्स अनब्लॉक होते हैं। ये black heads and acne pimples को रोकने का काम करता है और स्किन को एक्सफोलिएटिंग करता है। आप एवरी यूथ नेचुरल्स के एक्सफोलिएटिंग वॉलनट स्क्रब का इस्तेमाल करें, जिसे मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ। इसकी भी बाइंग लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, आप ज्यादा नहीं, बस ये 4 सिंपल skin care routine को फॉलो करें, जो आपके लिए ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। इसके अलावा कुछ टिप्स जिसे आपको फॉलो करना चाहिए। दोस्तों, आपको भरपूर नींद लेनी चाहिए, खाने में मसालेदार चीजों का उपयोग कम कर देना चाहिए, इसकी जगह हेल्दी डाइट लेनी चाहिए, जितना हो सके उतना खूब पानी पीना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा विटामिन सी वाले आहार का सेवन करना चाहिए, जैसे कि अंगूर, टमाटर, संतरा और हरी सब्जियां। अगर आप ये सब फॉलो करते हैं तो आपका चेहरा समय के साथ धीरे धीरे बदल जाएगा। तो दोस्तों, ये एकदम सिंपल सा skin care routine था जिसे मेल एंड फीमेल दोनों ही फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करें। Thank you.